नमस्कार दोस्तों, जहां से पिछली बार ये चैप्टर छोड़ा था वहीं से इसकी शुरुआत कर रहे हैं। Chapter 7 है ये पॉलिटी की किताब का। इसकी प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। पॉलिटी की जितनी भी प्लेलिस्ट हैं आपकी, चाहे वो क्लास टेंथ की हो, एट्थ की हो, नाइन्थ की हो, सेवेंथ की हो, आप मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। अब यहाँ पे हम बात करते हैं आदिवासी एंड स्टीरियोटाइपिंग की। क्या बोला जाता है? देखिए, नॉर्मल अगर इंडिया में अगर आप लोगों का ट्रेंड देखोगे तो वो आदिवासी को एक पर्टिकुलर तरीके से डिस्प्ले करते हैं, पर्टिकुलर तरीके से उनको दिखाते हैं, और इस पर्टिकुलर तरीके से दिखाने की वजह से उनकी स्टीरियोटाइपिंग होती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक आदिवासी को कलरफुल कपड़े पहने दिखाया जाएगा, सर पे कुछ लगाए दिखाया जाएगा, अजीब टाइप के उनके डांस दिखाए जाएंगे। ये स्टीरियोटिपिकल तरीके हैं उनको पोर्ट्रे करने के। ये तरीके हमको फंक्शंस में, ऑफिशियल इवेंट्स में, बुक्स में, मूवीज़ में, इवन इंडिपेंडेंस डे की जो आपकी झांकियाँ निकलती हैं उसमें भी उनको इसी तरीके से डिस्प्ले किया जाता है, जो कि गलत है। क्योंकि ये तरीके क्या दिखाते हैं कि जो आदिवासी ये प्रिमिटिव हैं, बैकवर्ड हैं, मॉडर्न नहीं है, एक्सॉटिक है, कुछ अलग है हमसे। बट ऐसा है नहीं दोस्तों, क्योंकि अगर आप आदिवासी की ट्रेडिशनल वे ऑफ लिविंग देखोगे ना तो वो सोसाइटी से बहुत ज़्यादा एडवांस थे। इनफैक्ट एक, एक एग्जाम्पल तो मैं पहले हिस्ट्री वीडियोस में आपको बहुत बार दे चुका हूँ कि हमारे यहाँ पे जो आदिवासी थे, अगर आप वैदिक सोसाइटी को आदिवासी सोसाइटी से कंपेयर करोगे तो वैदिक सोसाइटी में बहुत दकियानूसी ख्याल, बहुत बेकार की चीज़ें थी, जैसे कि कास्ट सिस्टम, अनटचेबिलिटी। लेकिन ट्राइबल सोसाइटी में ऐसा कुछ भी नहीं था। तो उस समय की जो सो कॉल्ड वैदिक सोसाइटी जो बहुत पढ़ी लिखी हुआ करती थी, जहाँ कुछ धर्म के ठेकेदार नीचे के लोगों को दबाया करते थे, ठीक है, उनसे तो बहुत बेटर थी वो ट्राइबल सोसाइटी जहाँ सबको बराबरी का अधिकार दिया जाता था। ओके, फिर आदिवासी को कभी-कभी ब्लेम किया जाता है कि वो उनके अंदर लैक ऑफ एडवांसमेंट है, वो नए आइडियाज़ की तरफ रेजिस्ट करते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में बात करी गई। इसके बारे में हम लोगों ने क्लास 6 में भी देखा था। अभी आदिवासीज एंड डेवलपमेंट को देखते हैं। देखिए, जितने भी एम्पायर्स रहे हैं इंडिया में, जितने भी सेटल्ड सिविलाइजेशन रही हैं, उनके डेवलपमेंट में आदिवासीज का, और इनफैक्ट आदिवासी नहीं बोलना चाहिए, अभी बोलना चाहिए फॉरेस्ट का एक मेजर रोल रहा है। फॉरेस्ट से बहुत सी चीज़ें मिलती हैं। फॉरेस्ट से हमको पेड़ तो मिलते ही हैं, ठीक है, लकड़ियाँ तो मिलते हैं, साथ साथ metal ores like iron and copper, gold and silver, coal and diamonds, invaluable timber, medicinal herbs, मतलब वो पौधे जिनकी मेडिसिनल वैल्यूज होती है, एनिमल प्रोडक्ट्स जैसे कि वैक्स, लैक, हनी, शहद, एनिमल्स जैसे कि एलिफेंट्स। भैया आर्मी में एलिफेंट बहुत होते थे, ये सब कहाँ से आते थे? ये सब जंगलों से आते थे। जंगलों के ऊपर बड़े-बड़े सिविलाइजेशंस की डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा रही है। आप देखिए, हमारा इन्वायरमेंट भी बहुत हद तक जंगलों पे डिपेंड करता है। Underground water recharge, underground water recharge में फॉरेस्ट का एक मेजर रोल है। जो रिवर्स हैं वो रिवर्स लहलहाती हुई बहती रहें, उसमें फॉरेस्ट का एक बहुत मेजर रोल है। इन्वायरमेंट में मैंने आपको पढ़ाया है। ओके, तो कुल मिला के हमारे चारों तरफ जो भी इन्वायरमेंट है, जो भी हमको दिखता है, जो भी हवा पानी हमें चारों तरफ दिखता है, उनको साफ रखने में, उनको अच्छा रखने में फॉरेस्ट का एक मेजर रोल है। और अगर आप देखोगे तो अंग्रेज़ों के राज तक, इनफैक्ट जब तक हम इंडिपेंडेंट हुए, इनफैक्ट इंडिपेंडेंस के बाद भी हमारे जो इंडिया है उसका एक बहुत बड़ा जो हिस्सा था वो फॉरेस्ट से कवर्ड था। अभी ऑब्वियस सी बात है, जो हिस्सों में बिल्कुल फॉरेस्ट है, घने फॉरेस्ट है, डेंस फॉरेस्ट हैं, वहाँ पे आदिवासी रहा करते थे और आज से नहीं हजारों सालों से रह रहे थे वो वहाँ पे। इनफैक्ट ये जो फॉरेस्ट जगह थी ना, ये इन आदिवासियों की ही थी। इन आदिवासियों को ये नॉलेज थी कि भैया फॉरेस्ट में किस तरीके से रहना है, फॉरेस्ट के अलग-अलग हिस्सों का एक्सेस था इनके पास, फॉरेस्ट में क्या काम के मेडिसिनल हर्ब्स हैं ये इनको पता था। Middle of the nineteen century तक आप बोल सकते हो फॉरेस्ट एक बहुत बड़े इलाकों में फैले थे। बाद में फॉरेस्ट को बहुत लार्ज स्केल पे हमारे यहाँ पे काटना शुरू कर दिया अंग्रेजों ने। अंग्रेजों से पहले जो राजा महाराजा थे, इंक्लूडिंग मुगल राजा, दिल्ली सल्तनत के राजा, वो बहुत हद तक इन आदिवासीज पे डिपेंडेंट थे फॉरेस्ट रिसोर्सेज को एक्सेस करने के लिए। तो लकड़ी चाहिए तो आदिवासियों से मंगवा लो, ठीक है, शहद चाहिए तो आदिवासियों से मंगवा लो, जानवर चाहिए तो आदिवासियों से मंगवा लो। बाद में अंग्रेज आ गए, अंग्रेज के पास मॉडर्न मीन्स थे, तो आदिवासी पे डिपेंडेंस अंग्रेजों ने कम कर दी, उनको बाहर फेंकना शुरू कर दिया। तो आज आदिवासियों की जो इमेज है कि भाई ये मार्जिनल हैं, ये पावरलेस हैं, इनके पास ताकत नहीं है, प्री कॉलोनियल टाइम्स में यानी अंग्रेज़ों से आने के पहले इनको ट्रेडिशनली जंगलों का राजा माना जाता था। ये हंटर गैदरर्स से, नोमैड्स से और जो बड़े-बड़े दिल्ली सल्तनत के मुगल थे, जितने भी राजपूत राजा थे, ये इनके साथ साठ-गांठ करके रखते थे जंगलों के रिसोर्सेज को हार्नेस करने के लिए। ओके, पिछले 200 सालों में, अगर अभी 2020 चला, 2000 मान लीजिए, तो 1800 और स्पेसिफिकली 1850 के बाद से आप देखिए, जब से अंग्रेजों का राज आया है, इकोनॉमिक चेंजेस हुए, फॉरेस्ट पॉलिसीज में चेंजेस हुए, अंग्रेजों का जो पॉलिटिकल फोर्स था और प्राइवेट इंडस्ट्री जो कि अंग्रेजों के साथ इंडिया में एंट्री मारी, उसके चलते ये जो ट्राइबल्स थे इनकी हालत ख़राब होने लगी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इन ट्राइबल्स को जहाँ पे ये रहते थे जंगल, वहाँ से निकाल के बाहर फेंका गया। ये तो पहली चीज़ हुई इनके साथ। उसके बाद ये ट्राइबल वर्कर्स के पास जब कुछ करने को बचा नहीं तो इनको एज वर्कर काम कराते थे प्लांटेशंस में, कंस्ट्रक्शन साइट्स, इंडस्ट्रीज, माइनिंग में, डोमेस्टिक वर्कर्स की तरह। यानी ये लोग जो कि अपने जंगलों में इतने बड़े इलाके में राजाओं की तरह रहते थे, इनको नौकर बना दिया। आप देखिए, from 1830s Adivasis from Jharkhand and adjoining areas बहुत लार्ज नंबर्स में इनको इंडिया की प्लांटेशंस में भेजा गया और दुनिया की। तो मॉरिशस गए कई लोग, कैरेबियन गए, ऑस्ट्रेलिया गए। मॉरिशस, कैरेबियन और ऑस्ट्रेलिया में आज के डेट में एक बहुत बड़ी इंडियन कम्युनिटी स्टैब्लिश्ड है। वो वहीं की नेशनैलिटी हो गई उनकी, बट उनका ओरिजिन इंडियन है। उनका ये इंडियन ओरिजिन इन्हीं लोगों से आता है, इन्हीं ट्राइबल से आता है जो कि यहाँ से वहाँ ले जाए गए थे।
आसाम में एक बहुत बड़ी टी प्लांटेशन इंडस्ट्री शुरू हुई। वो टी प्लांटेशन में कौन कौन करता था? यही वर्कर्स काम करते थे। सत्तर लाख आदिवासी हैं आसाम में, ज़्यादातर टी प्लांटेशन में काम कराने के लिए ले जाए गए थे और बहुत extreme hardship, torture, heart break, death हुई। पाँच लाख आदिवासी की डेथ हो गई माइग्रेशंस में, इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में। और इस पोएम के थ्रू इन आदिवासी की प्रॉब्लम को हम फील कर सकते हैं। कैसे जो सरदार है वो इनसे हमेशा काम कराने लगता था, कैसे बाबू इनको पकड़ के एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे काम कराने के लिए, कैसे साहब तब तक मारता रहता था जब तक हम काम ना करें, ठीक है ना। हे जादू राम, कोई एक पर्सन रहा होगा जो इनको धोखाधड़ी करके, डिसीव करके दूसरी जगह लेके गया होगा। तो ये अपने इलाकों में राजाओं की तरह रहते थे और इनको बना दिया भिखारी। ये एक फोटो है, नियामागिरी हिल्स है, कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा। बहुत हद तक यहाँ पे इंसर्जेंसी है, माओइज्म बहुत है यहाँ पे। यहाँ पे डोंगरिया कोंद रहते हैं, एक आदिवासी कम्युनिटी है। ये जो नियामागिरी हिल्स है वो डोंगरिया कोंद के लिए एक सेक्रेड माउंटेन है। यहाँ पे एक मेजर एल्यूमिनियम कंपनी ने अपना प्लांट लगाया, माइन का रिफाइनरी लगाई। उसके अगेंस्ट में एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ है जिसको बहुत सारे एनवायरमेंटलिस्ट ने सपोर्ट किया है उस कंपनी के अगेंस्ट। उस कंपनी का नाम क्या है अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे चलते हैं। जो जंगल के लैंड है उनको टिम्बर के लिए साफ कराया गया, एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्रीज के लिए। इन इलाकों में आदिवासी जहाँ पे रहते थे वहाँ पे बहुत सारे मिनरल्स, नेचुरल रिसोर्सेज लगे, तो भैया उन मिनरल्स और नेचुरल रिसोर्सेज की माइनिंग होने लगी, लार्ज इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स यहाँ बनाए जाने लगे। अभी जब लार्ज इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स बनाओगे आप, माइनिंग करोगे, तो जो वहाँ पे रहते हैं उनको तो आप फोर्सफुली बाहर निकाल ही दोगे। According to official figures more than fifty percent of persons displaced due to mines and mining projects are tribals. यानी कि माइनिंग प्रोजेक्ट से अफेक्ट होके जितने भी लोगों को उनकी नेटिव जगह से निकाला गया है उसमें से पचास प्रतिशत से ज़्यादा लोग ट्राइबल्स हैं। फिर आप देखोगे another survey report by organizations working among Adivasis showed that 79% of the persons displaced from Andhra Pradesh, Chhattisgarh, Odisha and Jharkhand are tribals. Andhra Pradesh, Chhattisgarh, Odisha, Jharkhand से निकाले जाने वाले 79% लोग ट्राइबल्स हैं। आप देखिए बहुत सारे बड़े-बड़े इलाके ऐसे थे जहाँ पे डैम बनाया गया। अभी डैम बनाया जाएगा तो वहाँ बहुत बड़ा वाटर रिजर्वायर बनेगा। जिस जगह पे वो वाटर रिजर्वायर बनेगा वहाँ पहले कोई गांव था, कोई जंगल था, वो जंगल डूब जाएंगे, गांव डूब जाएंगे, वहाँ रहने वाले हजारों लोगों को उन जगहों से उखाड़ के बाहर फेंक दिया जाएगा। फिर नॉर्थ ईस्ट की बात करिए तो the lands remain highly militarised. इसका क्या मतलब है?
आप देख लीजिए दोस्तों नागा इंसर्जेंसी, कहीं ना कहीं ये जो इंसर्जेंसी है जो खासकर नॉर्थ ईस्ट के इलाके में बहुत तेजी से फैली, वो क्यों फैली है? वो ट्राइब्स वहाँ पे रहा करती थी, बाहर के जो प्राइवेट इंडस्ट्री वाले थे और जो लोग थे उन्होंने आके बोला कि ये लैंड हमारे लिए। अभी आप एक जगह जहाँ पे हमेशा से लोग रह रहे हैं उनको जाके वहाँ से डिस्प्लेस करोगे तो मिलिटराइजेशन हो गई। तो नॉर्थ ईस्ट में देखिए नागा इंसर्जेंसी का इशू कब से चल रहा है। इंडिया में बात की जाए तो 104 नेशनल पार्क्स हैं जो कि लगभग साढ़े चालीस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का इलाका झेड़ते हैं। 543 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जो कि लगभग एक लाख उन्नीस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है। ये वो इलाके हैं जहाँ से ट्राइबल्स को उठा के बाहर फेंक दिया गया। पहले से ये ट्राइबल्स हज़ारों साल से यहाँ रह रहे थे, अब चूंकि इनको नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया गया तो एकदम अचानक से इन ट्राइबल्स को इस तरीके से देखे जाने लगा जैसे कि वो इस लैंड को ख़राब कर रहे हैं। अभी देखिए, अगर उनके लैंड से, उनके फॉरेस्ट से आप ट्राइबल्स को निकाल दोगे तो उनके लाइवलीहुड का, जीने का सारा सोर्स चला जाएगा। ये उनका ट्रेडिशनल होमलैंड था। जब उनको वहाँ से निकाला गया तो वो आसपास के शहरों में जाके काम ढूंढेंगे, लो वेजेस में काम करेंगे, कम वेजेस में, लोकल इंडस्ट्रीज में काम करेंगे, बिल्डिंगों में, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करेंगे और वहाँ पे उनकी हालत काफ़ी ख़राब हो जाएगी। अब वो फंस जाएंगे पॉवर्टी साइकिल में, डेप्रिवेशन साइकिल में। इस चैप्टर के शुरुआत में मैंने आपको एक ऐसा एग्जाम्पल दिया था। 45% of the tribal groups in rural areas and 35% in urban areas live below poverty line. यानी रूरल एरियाज में रहने वाले 45% ट्राइबल्स, ठीक है ना, वो पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं और अर्बन एरियाज में रहने वाले 35% ट्राइबल्स पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं। बहुत सारी जगह पे डिप्रिवेशन हो रहा है। जो ट्राइबल चिल्ड्रंस हैं उनको ना खाने को मिलता है ना पीने को मिलता है, वो माल नूरिश्ड, पढ़ाई लिखाई तो भूल ही जाओ। ट्राइ-, जो लिटरेसी रेट्स है ट्राइबल्स के अंदर वो तो बिल्कुल ही कम है। अगर ट्राइब आदिवासीज की, अगर आप फॉरेस्ट की नॉलेज के बारे में बात करो तो आदिवासी दस हज़ार प्लांट स्पेशीज़ का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें से आठ हज़ार स्पेशीज़ का इस्तेमाल मेडिसिनल पर्पजेस के लिए होता है, 325 का एज पेस्टिसाइड्स, 425 का गम्स, रेजिन्स और डाइस की तरह, 550 का फाइबर की तरह, साढ़े तीन हज़ार एडिबल है, मतलब आप उनको खा सकते हो। ये पूरा का पूरा नॉलेज सिस्टम आदिवासी के पास है। तो कौन सा पौधा मेडिसिनली अच्छा है ये आदिवासी को पता है, कौन से पौधे को ऑर्गेनिक फार्मिंग में एज पेस्टिसाइड इस्तेमाल किया जा सकता है ये आदिवासी को पता है, कौन से पौधे को खाया जा सकता है ये उन्हें पता है, कौन सा जहरीला है ये उन्हें पता है। ये सारी की सारी नॉलेज भी आप खो दोगे अगर आप इन आदिवासी को इनकी ज़मीन से उखाड़ के बाहर फेंक दोगे, जो कि हम फेंक रहे हैं। फिर आदिवासी की अगर आप बात करो, आदिवासी को उनके लैंड से अगर डिस्प्लेस किया गया तो आप देखिए वो केवल एक सोर्स ऑफ इनकम लूज नहीं करते हैं। वो जहाँ पे रह रहे थे वहाँ पे पेड़ों को काट के उसको जाके शहरों में बेच रहे थे, उसको उनका पैसा मिल रहा था। वहाँ पे प्लांट प्रोड्यूस को इकट्ठा कर रहे थे, उसको बाहर बेच रहे थे, उससे पैसा मिल रहा था। खाने पानी की चीज़ें तो मिल ही रही थी। अभी क्या है कि जब वो इन फॉरेस्ट में रहते थे तो उनके बहुत सारे ट्रेडिशंस थे, कस्टम्स थे, वो सब कुछ फॉरेस्ट से जुड़ा हुआ था।
अब आप देखोगे कि जब उनको उनकी जगहों से निकाल दिया गया, उनके पास कुछ भी नहीं बचा। एक गोविंद मरन करके पर्सन है, उड़ीसा में एक रिफाइनरी प्रोजेक्ट खुला, उसकी वजह से गोविंद मरन को हटा दिया गया। क्या बोल रहा है? They took our farming land, they left some houses, they took the cremation ground, temple, well, pond, how will we survive? हमारा सब कुछ तो ले गए ये, हमारे पास कुछ बचा ही नहीं। फिर देखिए ट्राइब्स में हमको ये देखने को मिला कि जो उनका इकोनॉमिक डायमेंशन लाइफ था और जो सोशल डायमेंशन था लाइफ का, वो दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ था। अगर आपने उनके इकोनॉमिक डायमेंशन को तोड़ा, उनका सोशल डायमेंशन भी टूट गया। ठीक है, destruction in one sphere naturally impacts the other. और ये डिस्पर्सेशन और डिस्प्लेसमेंट जो कि हुआ इन ट्राइबल्स के साथ, वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा पेनफुल और वायलेंट भी था। तो अब हम बात करते हैं माइनॉरिटीज और Marginalization की। ठीक है, हमने शुरुआत में यूनिट वन में पढ़ा कि कैसे हमारे देश का संविधान रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करता है। ओके, लेकिन why do you think these minority groups have been provided with this safeguards? In minorities groups को ये सेफगार्ड्स क्यों दिए गए? कहीं ना कहीं तो इनके खिलाफ कुछ ना कुछ डिस्क्रिमिनेशन हुआ होगा। माइनॉरिटी का मतलब क्या होता है? एक ऐसी कम्युनिटी जो न्यूमेरिकली कम है बाकी पॉपुलेशन से, यानी कि पॉपुलेशन कुछ अलग-अलग हिस्सों में बटी हुई है और कोई एक हिस्सा छोटा है और दूसरा हिस्सा बड़ा है, ये होती है आपकी माइनॉरिटी। ओके, और कभी-कभी इस माइनॉरिटी को हम लोग केवल नंबर्स के फॉर्म में देखते हैं, जबकि इसका जो सोशल डायमेंशन है वो केवल नंबर से डिपेंड नहीं करता, बहुत चीज़ों पे डिपेंड करता है। जब एक कम्युनिटी छोटी हो जाती है तो उसके पास ताकत कम हो जाती है, एक्सेस टू रिसोर्सेज कम हो जाते हैं, और ऑब्वियस सी बात है जब उसके पास ये चीज़ें कम होंगी तो उसके सोशल और कल्चरल डायमेंशन भी बहुत लिमिटेड हो जाएंगे। और कभी-कभी एक मेजॉरिटी अपने तौर तरीकों को इनके ऊपर इम्पोज करने की कोशिश करेगी। आप देखिए पाकिस्तान में आज की डेट में क्या हो रहा है, अफगानिस्तान में आज की डेट में क्या हो रहा है, कैसे भाग के आए हैं सिख अफगानिस्तान से इंडिया में, ठीक है, पकड़ पकड़ के मार रहे हैं उनको वहां पे इस्लामिक स्टेट वाले, तालिबान वाले। तो भाई बात यह है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला कि भाई देखिए culture of the majority should not influence the society of the minority. वैसे तो देखा जाए तो भाई अगर मेजॉरिटी का जो कल्चर है वो सोसाइटी को इन्फ्लुएंस करेगा ही करेगा, लेकिन एक माइनॉरिटी को हमें वो राइट्स देने चाहिए जिससे वो अपने तौर तरीकों को एक इंडिपेंडेंट तरीके से अपना सकें, उनको कोई अपनाने से रोके नहीं। उनका जो साइज है, उनका जो न्यूमेरिकल छोटा नंबर है, वो उनके लिए एक डिसएडवांटेज बनना नहीं चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है, अगर ये एक डिसएडवांटेज बनेगा तो उनका Marginalization होगा और Marginalization होना सही नहीं है।
इसलिए बहुत सारे सेफ गार्ड्स रखे गए इन माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि इनको कल्चरली डोमिनेट ना किया जाए। ओके, इनके खिलाफ बहुत तरीके के डिस्क्रिमिनेशन थे, डिसएडवांटेजेस थे। अभी इन डिस्क्रिमिनेशन और डिसएडवांटेजेस को कैसे डिसिफर किया गया ये भी मैं आपको बताऊंगा। कभी-कभी वो लोग जो कि थोड़े कम होते हैं नंबर में, वो बाकी सोसाइटी से थोड़ा इनसिक्योर फील करते हैं अपनी लाइफ में, प्रॉपर्टी में, वेलबींग में, और ये इनसिक्योरिटी की वजह से कभी-कभी जो टेंशन्स होती हैं वो माइनॉरिटी और मेजॉरिटी कम्युनिटी में बढ़ जाती हैं। रिलीजियस टेंशन्स किस तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती हैं ये हम अक्सर कर देखते हैं। इसलिए हमारे संविधान ने माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए सेफगार्ड दिया है। और यहाँ केवल रिलीजियस माइनॉरिटी की बात नहीं हो रही, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ की बात हो रही, ताकि India की कल्चरल डाइवर्सिटी को हम बचा सकें, जस्टिस को बचा सकें, इक्वालिटी को प्रमोट करके। और चैप्टर 5 में हम पढ़ चुके हैं कि इसमें जुडिशरी एक बहुत मेजर रोल प्ले करता है, जो कि लॉ को इन्फोर्स करता है और फंडामेंटल राइट्स को बचाता है। अगर किसी सिटीजन को लगता है कि उसके राइट्स वायलेट हुए हैं, उसके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए हैं, तो वो जुडिशरी के पास जाके अपने हक की गुहार लगा सकता है। और अब अगली वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि हमारे देश में जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसका Marginalization किस तरीके से हुआ है, कुछ स्टैटिस्टिक्स की मदद से। अभी के लिए वीडियो खत्म करता हूँ। Thank you for watching friends, have a great day. जल्दी ही दूसरी वीडियो अपलोड हो जाएगी। Good bye.